चंडी गट के प्रशासक एवं हर्याना तब पंजाब के राजपाल प्रफशर कप्तान सी सोलंकी जी पंजाब के मुख्यमंत्री सिमान प्रकाश सिंग जी बादल हर्याना के मुख्यमंत्री सिमान मनहोलाल जी कल्टर केंदर में मंत्री परशाथ के मेरे साथ ही सिमान सिपाद नायक जी केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी स्रिमान विजय सांपला जी चंडिगड के साउसत बहन कीरण खेर जी स्रिमान अजीत स्वरन जी डक्टर नागेंद्र जी स्रिमान प्रणो पंड्या जी सिष्टर सिवानी जी और विशाल संग्या में बढ़ारे हुए योग का समर्थन करवाले प्यारे भाईयों और बेहनों इस समय देश के हर कौने में इस योग के कारकम से लोग जुड़े हुए और विश्व के सभी देश अपने अपने समय की सुविधा से इस कारकम के साथ जुड़े हुए है इनाइटे नेशन द्वारा पूरे विश्व में आंतर राश्टिय योग दिवस मनाया जा रहा है भारत के अनुरोध पर गतवर्ष इसका प्रारंब हुआ 21 जून इसलिए पसंद की गई कि एक प्रकार से विश्व के एक बहुत बड़े हिस्से में आज का दिवस सबसे लंबा दिवस होता है और एक प्रकार से सूरिय से निकट नाते का एक परव होता है और उसे इधान में रखते हुए 21 जून को आंतराश्टिय योगा दिवस के रूप में पसंद किया गए पूरे विश्व का समर्थन मिला विक्सित देश हो विकासवान देश हो समाज के हर तपके का समर्थन मिला वैसे उनाइटे नेशन के द्वारा कई ऐसे अंतराश्टिय दिवस बनाए जाते हैं मैं सबका उल्लेक नहीं करता हूँ लेकिन शायद उनाइटे नेशन द्वारा मनाए गए इतने सारे दिवसों में कोई दिवस जनांदोलन बन गया हो विश्व के हर कोने में उसको समर्थन और स्विकृति प्राप्त होती हो शायद आंतराश्टिय योगा दिवस की बराबरी कोई और दिवस नहीं कर पा रहा है एक साल के भीतर भीतर को कि अंतराश्टिय अनएक कारकम होते हैं ये येन के द्वारा इस टीव होता है सिर्ग वर्ल्ल हेल्ट डे होता है कि व्र्ल्ल मैंटल हल्ट डे होता है वर्ल एजडे होता है अनेख और भी कई हेल्थ को लेकर के भी अनेख बीत दिवस यूएन के द्वारा बनाए जाते हैं लेकिन यही है जिसका सीधा समद्ध हेल्थ के तो साथ है सारीरिक मानसिक सामाजिक तंदुरस्ति के साथ समद्ध है वो यह आज इतने बड़े पैमाने पर जन सामान्य का अंदोलन बना बना है और मैं समझता हूं कि यह हमारे पुर्वजों ने हमें जो विरासत भी है इस विरासत की ताकत क्या है इस विरासत की पहचान क्या है इसका परिचे करवाते हैं कभी कभी तो मैं कहता हूं योगासन एक प्रकार से जीवन अनुशासन का भी अधिश्ठान बन जाता है कभी कभी लोग इसको समझने में उनकी छमता की कमी के कारण पूरी तरह समझ नहीं पाते हैं कभी कभी लोगों को लगता है योग से क्या मिलेगा ये पूरा विज्ञाल मैं लेने पाने के लिए हैई नहिं है योग क्या मिलेगा इसके लिए नहीं है, योग मैं क्या छोड़ पाऊंगा, मैं क्या दे पाऊंगा, मैं किनकी चीजों से मुक्त हो पाऊंगा, ये मुक्ति का मार्ग है, पाने का मार्ग नहीं है सभी संप्रदाय धर्म भक्ति पुजापाट वो इस बात पर बल देते हैं कि मृत्यू के बाद इह लोग से निकल करके जब परलोग में जाएंगे तो आपको क्या प्राप्त होगा आप अगर इस प्रकार से पूजा पद्दी करेंगे इश्वर की साधना अराधना करेंगे तो आपको परलोग में यह मिलेगा योग परलोग के लिए नहीं है मृत्यू के बाद क्या मिलेगा इसका रास्ता योग नहीं दिखाता है और इसलिए ये धार्मिक करमकान नहीं है योग इह लोग में तुम्हें मन को शांती कैसे मिलेगी शरीर को स्वस्ता कैसे मिलेगी समाज में एक सुत्रता कैसी बने रहेगी उसकी ताकत देता है ये परलोग का विज्ञान नहीं है इह इह लोग का विज्ञान है इसी जिनम में क्या मिलेगा उसी का विज्ञान है और इसलिए योग के सबन में शरीर, मन, बुद्धी, आत्मा ये सिंक्रोनाईज वे में काम करें इसकी एक ट्रेनिंग योग के द्वारा होती है हम अपनी तरफ देखें तो हमने देखा होगा कि हम चले या न चले हम स्फूर्तिले हो या आलसी हो, ठके हुए हो या उर्जावान हो, हमारा शरीर कुछ भी हो सकता है धीला धाला ऐसे ही, चलो छोड़ो यार कहां जाएंगे वहां बैटो लेकिन मन, मन कभी स्थीर नहीं रहता है वो तो चारों तरफ चकर मारता है, यहां बैठे हो और आपके अमरित सर्य याद आजा तो वहां चले जाएंगे आननपुर साहब याद आएगा तो वहां चले जाएंगे, मुंबई याद आएगा तो वहां चले जाएंगे कोई दोस्त याद आया तो उसके पास मन चला जाएगा मन अस्थीर होता है, शरीर स्थीर होता है यह योग है जो हमें सिखाता है मन को स्थीर कैसे करना और सरीर को गतिवान कैसे वरा रहा याने हमारी मुल्हुत प्रक्वति में परिवर्तन लाने का काम योगे के द्वारा होता है जिसे से मन की स्थिर्था की ट्रेनिंग हो और सरीर को गतिसिल्था की ट्रेनिंग मिले और अगर यह बैलेंस हो जाता है तो जीमन में इश्वर्दत जो यह हमारा शरीर है वो हमारे सभी संकल्पों की पूर्ति के लिए उत्तम माध्धम बन सकता है और इस अर्थ में योग आस्तिक के लिए भी है योग नास्तिक के लिए भी है जीरो बजेट से दुनिया में कहीं पर भी हेल्थ इंशावंत नहीं होता है लेकिन योग ऐसा है जो जीरो बजेट से हेल्थ एशॉरंस देता है योग को अमीर गरीब का भेद नहीं है विद्वान अनपट का भेद नहीं है गरीब से गरीब व्यक्ति भी अमीर से अमीर व्यक्ति भी योग आसानी से कर सकता है किसी चीज की जरुरत नहीं है एक हाथ फ्रवाने के लिए कहीं जगा मिल जाए वो अपना योग कर सकता है और अपने दन मन को तंदुर्स्त रख सकता है यह बारत जैसे गरीब देश दुनिया के गरीब देश देवलपिन कंट्री उनका हेल्थ का बजेट अगर प्रिवेंटिव हेल्ट केर पर बढ़ दिया जाए तो काफी बचाया भी जा सकता है वर सही काम में उप्योग भी लाया जा सकता है और इसलिए प्रिवेंटिव हेल्थ केर के जितने उपाय है उसमें योग एक सरल सस्ता और हर किसी को उपलब्द ऐसा मार्ग है और इसलिए योग को जीवन से जोड़ना जरूरी है बहुत लोग होंगे अगर आज जल्दी उड़ गए होंगे तो हो सकता है टीवी पर देखते हो या दिल भर में उनको टीवी पर ये कारकम देखने का आउसर मिले मैं विश्वभर के लोगों से प्रार्षना करता हूँ आप खुद के लिए खुद से जुड़ने के लिए खुद को जानने के लिए खुद की शमता को बढ़ाने के लिए मैं आप से आगरह कर रहा हूँ इंतजार मत कीजिए इस जीवन में योग को जीवन का हिस्सा बना दीजिए जिस प्रकार से आज मोबाइल फोन आपके जीवन का हिस्सा बन गया है उतनी ही सहजता से आप योग को अपने जीवन का हिस्सा बना सकते हैं कोई कठीम काम नहीं है उसको सरलता की और ले जाने की जरुवत है कभी कभी हम लोग योग के सबन में जब चर्चा करते हैं तब ब्रजील में एक धर्ममित्र योगी हो गए उनका दावाधा की योग के एक हजार आठ आशन होते हैं एक हजार आठ और उन्होंने प्रहत्त करके नवसो आठ आशनों की तो फोटोग्राफी की थी उस क्रियाओं की ब्रजील में जन्में थे योग को समर्पित थे दुनिया के हर भूभाग में आज योग प्रतिष्ठा का विशे बना हुआ है और जब योग का अकरशन हो योग की प्रतिष्ठा हो तब जिस महापुरुशों ने रुश्यों ने मुन्यों ने हमें ये विज्ञान दिया है हमारी जिम्मेवारी बनती है इसको सही में हम विश्व तक पहुंचाएं हम अपनी क्यप्रसिटी बिल्डिंग करें भारत से उत्तम से उत्तम योग टीचर तयार हो अभी भारत सरकार ने गुनवत्ता के लिए जो काउंसिल होती है क्वालिटी काउंसिल उसने योग की ट्रेनिंग कैसे हो योग की ट्रेनर कैसे हो उसकी कुछ नौम स्थाय करने की दिशा में काम किया है बारत सरकार ने डबली ओचों के साथ मिल करके पूरे विश्व में योग के प्रोटोकॉल क्या हो वैज्ञानिक तरीके क्या हो उस पर काम प्रारम किया है देश भर में योग को पुछान देने के लिए ववस्ता कैसे हो विश्व में योग का सही रूप कैसे पहुँचे और उसकी जो शुद्धता है उसको बरकरार रखने की दिसामें क्या काम हो उस पर काम हो रहा है ने ने संसबनों की भी आवश्ता है आपने देखा होगा आज कल बड़े बड़े शहरों में जो गाइनेकॉलाइजिस डॉक्टर होते हैं वो प्रेगनेंट विमेन को प्रेगनें के पाद भेटते हैं ताकि प्रसुती काल में उसको सबसे ज़्यादा मददरूप होता है योगिक क्रियाएं कि कहने का ताथ पर यह है कि जैसे समय बिताएं जैसे आवशकता होती है संसोधन करते हुए उसमें बदलाव लाने के लिए यह आवशक होता है हम बहुत व्यस्ता हो गए हैं खुद के साथ अपने को न जोड़ पाते हैं न हम खुद के साथ जी पाते हैं हम अपने आप से कटाफ हो चुके हैं योग और किसी से जोड़े या न जोड़े अपने आप से जोड़े हैं और इसलिए योग हमारे लिए शारिनिक, आध्यात्मिक और सामाजिक चेतना का केंद्र बिंदु बन गया है। स्वारीक स्वस्तता देता है, आध्यात्मिक अनुभूती के लिए मार्ग बना सकता है और समाज के साथ संतुलिती भहवार करने की हमें शिक्षा देता है। और इसलिए मैं चाहूँगा किसी योग को विवादों में टाले बिना जन सामान्य की भलाई के लिए और इही लोग की सेवा के लिए परलोग की सेवा के लिए नहीं है। परलोग के लिए संप्रदा है, धर्मा है, परंपरा है, गुरु महराज है, बहुत कुछ है। योग इह लोग के लिए स्वंता बढ़ाने के लिए हैं, और इसलिए हम अपने आपको योग से जोड़े, सब लोग अपने आपको योग को समर्पित नहीं कर सकते हैं, लेकिन खुद को जुड़ने के लिए योग से जुड़ना एक अत्या उत्तम मार्ग है, मुझे भी विशा में आगे बढ़ेंगे, आज योग विश्व में एक बहुत बड़ा आर्थिक कारोबार भी बनता जा रहा है, पूरे विश्व में एक बहुत बड़ा प्रफेशन के रुपे विक्सित हो रहा है, योग के ट्रेनर की बहुत बड़ी मांग बढ़ रही हैं दुनिया म दुनिया के हर देश में मांग पट रही है नवजवानों के लिए रोजगार के अवसर उपलब्त करनारी किसा मावना हो रही है अर्बों खर्बों का कारोबार आज योग नाम की ववस्ता के साथ विक्सित होता जा रहा है दुनिया में कई देश ऐसे हैं कि जहां टीवी चैन चलती है एक बहुत बड़ा कारोबार के रुपे भी यह विक्सित हो रहा है जब योग आज हम हर प्रकार से योग करते हैं मैं योग से जुड़े हुए सभी महानुभावों से आज मैं सार्वजिनिक मंच से एक प्रार्षना करना चाहता है यह मेरी रिक्वेस्ट है क्या अगले साल जब हम योगा निवस मनाएंगे यह जो एक वर्ष है एक वर्ष दरिम्यान हम योग के लिए जो भी करते हैं करें लेकिन एक विशय पर हम फोकस कर सकते हैं क्या और वो मेरा विशय है मदूम में है डायाबिटीस डायाबिटीस और योग सभी योग की दुनिया के लोग जो भी ज्यान उनके पास है तरीक उनके पास है साल भर योग की बाकी चीज़ें तो चलेगी लेकिन ये प्रमूख होगा भारत में डायाबिटीस के संख्या बढ़ रही है योग के द्वारा डायाबिटीस से मुक्ति मिले या न मिले लेकिन उसको कंट्रोल तो किया जा सकता है हम सामान ये व्यक्ति को मदूमे सकती में डायाबिटीस की स्थिति में कौन से योगी को पाए हैं ये शिखाने का जनांदुलन खड़ा कर सकते हैं क्या देश में डायाबिटीस के कारण होने वाली परेशानियों से हम कुछ परसंटेज लोगों को भी मुक्ति दिलाएंगे तो योग इस वर्स के एच्विमेंट में अगले साल कोई और बिमारी नेंगे लेकिन मैं चाहता हूँ कि इस उत्तम स्वास्त के लिए कहीं पर किसी बिमारी को भी अड्रेस करें हम और एक वर्स के लिए एक बिमारी पकड़ करके अंदोलन चलाएं दूसरा योग ये बिमा इसकी गारंटी है यह सिर्फ फिट्नेस की नहीं एक वैलनेस की गारंटी है और इसलिए हमने वैलनेस पर भी अगर जीवन को एक होलिस्टिक डवलप्मेंट के लिए और ले जाना है यह उसका उत्तम मार्ग है आज जब अंतरास्तिय योगा अगा दूसरा वर्ष है भारत ने विश्व को अन्मौल विरासत दी है विश्व ने आज अपने अपने तरीके से उसको स्विकार किया है ऐसे समय भारत सरकार की तरफ से मैं आज दो एवर्ड गोशित करने जा रहा है अगले वर्ष जब 21 जून को अंतरास्तिय योग दिवस मनाए जाएगा तब भारत की तरफ से यह दो एवर्ड के लिए चयन होगा उनको एवर्ड उसी समाहरों में दिया जाएगा एक आंतरास्तिय स्कर पर योग के लिए उत्तम काम हो रहा हो उनके लिए वर्ड दूसरा भारत में हिंदुस्तान के भीत योग के लिए जो उत्तम काम होता होगा उनके लिए एवर्ड एक आंतरास्तिय योग एवर्ड एक रास्तिय योग एवर्ड प्यक्ति संस्ता हर को इसमें जूर सकते हैं उसकी जो एक्सपर्ट कमिटी होगी वो उसके नियम बनाएगी उसके तौर तरीके बनाएगी जूरी तै करेगी लेकिन विश्व भर्वें जिस प्रकार से अनेक अनेक ग्लोबल एवर्ड की वहवाई होती है याद होती है उसका महत्वय माना जाता है हिंदुस्तान चाहता है कि भारत विश्वर के लोग जो योग से जुड़े उनको संबानित करें हिंदुस्तान में जो योग के लिए काम कर दें उनको संबानित करें और यह परंपर हम आगे बढ़ाए दीरे दीरे इसको राज्यों डिस्ट्रिक्टर कुई लिए हम ले जा सकते हैं तो उस दिश मैं रिदेश से विश्व का अभार व्यक्त करता हूं मैं यूएन का अभार व्यक्त करता हूं मैं देशवासियों का अभार व्यक्त करता हूं मैं योग गुरुओं का अभार व्यक्त करता हूं मैं योग के साथ समर्पित सभी पीडी के लोगों का अभार व्यक्त करता हूं जिनों ने इस परंपरा को बनाय रखा है और आज भी पूरन समर्पण धाव से योग की परंपरा को आगे बढ़ा रहे हैं और जैसे मैंने कहा जीरो बजेट वाला है हेल्ट एश्वरंस इसको हम एक नई ताकत दे नई उर्जा दे नई प्रिणा दे मैं सभी योग से आज इस चंडीगट की धरती पर अभी बादल साथ को पूछ रहा था कि इस परिशर का इत्रम उत्तम उप्योग इसके पहले कभी हुआ है क्या मैं यहां बहुत पहले आया करता था मैं चंडीगट में रहता था तो नहीं पांच साल में यहां रहा हूं तो मैं भली भातिन मन को बहुत आनंद हो रहा है कि हजारों की सादाद में योग को के साथ जुड़े लोगों को देख करके मन को बड़ी प्रसंता होती है और विश्वा पूरा जुड़ रहा है यह अपने आप एक गर्व की बात है मैं फिर एक बार इस महान प्रव्परा को प्रणाम करते हु बहुत बहुत धन्यवाद माननी प्रधान मंत्री जी योगह मन प्रसमनह उपाया मन को नियंद्रित करके शांत रखने का उपाय योग है आए अब हम योग के लिए तयार हो जाएं यहां पर योग का लाइफ डिमॉस्ट्रेशन किया जाएगा आपसी निवेदन है कि कृप पर देखकर आप योगा असन करेंगे माननी प्रधान मंत्री जी कहते हैं जो मन बुद्धी और शरीर तीनों को सिंक्रोनाइज कर पाता है ङ। योग:" आज भारत योगपर्व मना रहा है, सारा विश्व योगपर्व मना रहा है विश्व को अपना बनाने, विश्व का भला करने के लिए वसुधैयो कुटमपकम को सच्चरितार्थ करने के लिए भारत की विरासत विश्व को जोडने का काम कर रही है आगे की कारवाई मैं सामने वाले मंच जो मेरे बाई और है उसके सुपुर्द कर रही हूँ जहां से यो कलाइब डिमांस्टेशन किया जाएगा